जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। आज आप सब जानते हैं Mirage 2000 जेट क्रैश हुआ है। इसको लेकर बहुत सारे दोस्तों का सवाल था, क्या Mirage 2000 जेट आगे जाकर मिग इक्कीस की तरह फ्लाइंग कॉफिन बनने वाला है? क्या हमें अब टाइम आ गया है Indian Air Force से Mirage 2000 जेट को रिटायर कर देने के लिए? दोस्तों ठीक है, आज Mirage 2000 जेट क्रैश हुआ है, लेकिन जो हमारे पायलट थे वो सेफ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Mirage 2000 जेट एक बहुत ख़राब जेट है या फिर वो कभी भी Indian Air Force को मदद नहीं किया है। हर एक आप एयरफोर्स में आप देख सकते हो फाइटर एयरक्राफ्ट क्रैश होते हैं। अगर हम मिग इक्कीस के साथ Mirage 2000 जेट को कंपेयर कर रहे हैं तो ये हमारे एक बड़ा बेवकूफ़ी होगा। ठीक है, हमारे गवर्नमेंट के कुछ गलतियों के कारण आज Indian Air Force को ऐसे दिन देखना पड़ रहा है, वो भी मैं आपको डिटेल्स में आगे बताऊंगा। लेकिन Mirage 2000 जेट को हम आसानी से और 10-12 साल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ कल मैंने और एक वीडियो बनाया था और आपको बताया था कैसे हमारा पांच Mirage 2000 जेट जाकर Israel में जो एक बड़ा वार गेम हो रहा है, बाकी सात दूसरे देशों की फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ भाग ले रहे हैं। बहुत सारे दोस्तों का सवाल था, अगर भारत Mirage 2000 जेट भेज रहा है तो क्यों हम Sukhoi 30 MKI या फिर हमारा खुद देश का बना लेटेस्ट तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट को नहीं भेजे? अगर हम तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट को भेजते तो ये बहुत ज़्यादा प्रमोशन होता, तो हम ये चांस क्यों मिस किए? देखिए, ऐसा नहीं है कि हम जब चाहे कोई भी देश की जो वार गेम है या फिर एयरफोर्स के एक्सरसाइज में फाइटर एयरक्राफ्ट को भेज सकते हैं। ठीक है, हमारी एयरफोर्स में बहुत सारे फाइटर एयरक्राफ्ट इस्तेमाल हो रहा है और उस हिसाब से एक फैन बेस भी है। आ, मतलब पर्टिकुलर कोई एक बंदे को सुखोई पसंद है तो किसी को Rafale और किसी को Mirage पसंद है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम अपनी मनमानी करके कोई भी वार गेम में कोई भी फाइटर एयरक्राफ्ट को भेज दें। इसके पीछे बहुत सारे पॉइंट है जो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, अब मैं तेजस और Sukhoi 30 MKI के ऊपर पहले आता हूँ। देखिए, आप ये Israel एयरफोर्स के द्वारा ट्वीट किया गया एक फ़ोटो को देखिए। इसमें आप जितने भी फ़ोटो देख रहे हो, ये फ़ोटो हो गया या फिर आप ये फ़ोटो मैंने कल वीडियो में इस्तेमाल किया था, इसे भी आप देख पा रहे होंगे। अगर ये सारे फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर जो दूसरे देश के फाइटर एयरक्राफ्ट Israel भेजा गया था, आप उसे ध्यान से देखोगे, आप एक चीज़ नोटिस कर पाओगे, ये यूरोप या फिर अमेरिका के सबसे मतलब उनके पास अब प्रेजेंट टाइम में 4th या 5th generation के जितने भी एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट है उनमें से 70 to 80 percent fighter aircraft present है। सिर्फ गिने चुने कुछ फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं है, जैसे कि एफ ट्वेंटी टू हो गया, एफ एटीन हो गया या फिर स्वीडन का ग्रिपेन हो गया, नहीं तो सारे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट आपको मिल जाएगा। एफ सिक्सटीन से लेकर Rafale, F thirty five, Eurofighter Typhoon, F fifteen, Mirage, सारे फाइटर एयरक्राफ्ट इसमें शामिल है। और ये जितने देश है सब डेमोक्रेटिक कंट्री है। और अगर हम सुखोई की बात करें तो सुखोई आप सब जानते हैं रसिया की फाइटर एयरक्राफ्ट है। तो एक Israel में एक वार गेम हो रहा है और वहाँ पर सारे वेस्टर्न कंट्री के फाइटर एयरक्राफ्ट आ रहा है और उसमें अगर हम रशियन अर्जिन के एक फाइटर एयरक्राफ्ट को भेजेंगे, शायद India को लगा होगा ये एक अच्छा संकेत नहीं होगा, या फिर हमारा जो फाइटर एयरक्राफ्ट है जो हमारा मेन अभी कह सकते हो आप 10 साल तक Indian एयरफोर्स का रीढ़ है सुखोई थर्टी एम के आई, क्योंकि बैकबोन है। प्रेजेंट टाइम में सबसे ज़्यादा फाइटर एयरक्राफ्ट तो सुखोई थर्टी एम के आई है दो सौ साठ सत्तर के करीब, तो उसे इतने बड़े वार गेम में दूसरे देशों की एयरक्राफ्ट के साथ भेजना सही नहीं होगा। ये आप देख सकते हो हमारा Mirage 2000 को, एलिफेंट, छोटा सा एलिफेंट वाक आप इसे कह सकते हो। बाकी सारे फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ Mirage 2000 का पोस्ट दिया है। हालांकि ये पॉइंट में ऐसे ही बोल दिया, जो बोल रहा था उसमें बताने की कोई उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो था नहीं। देखिए ये एक बड़ा वजह है, इसीलिए सुखोई थर्टी एम के आई को हम नहीं भेजे। साथ में Israel के साइड में जो सीरिया में अब रसिया एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है, तो उस एरिया में अगर हम सुखोई थर्टी एम के आई को भेजेंगे एक तरीके से रसिया को उतना अच्छा नहीं लगेगा। ऐसा नहीं है कि हम जो सुखोई थर्टी एम के आई है दूसरे देशों की वार गेम में या फिर एयरफोर्स के साथ उसे एक्सरसाइज के लिए नहीं भेजे हैं। हम अमेरिका के साथ ही कई बार भेज चुके हैं, या फिर दोस्तों हम अमेरिका के साथ वार गेम में सुखोई थर्टी एम के आई को कई बार भेज चुके हैं। इसी साल के आखिर में जापान के साथ शायद वार गेम में हमारा सुखोई थर्टी एम के आई जाकर F fifteen के साथ भाग लेगा। लेकिन एक इंडिविजुअल कंट्री और एक साथ सात आठ कंट्री वो एक अलग सिनेरियो हो जाता है, और उसमें तो बहुत सारे देश नए नए आए हैं। जैसे कि आप France ले लो, वो कभी Israel के साथ वार गेम में हिस्सा नहीं लिया था। चलो France तो हमारा फ्रेंडली कंट्री है। Germany वो पहली बार अपना एयरफोर्स के जो फाइटर एयरक्राफ्ट को Israel भेजा था, ब्रिटेन भी भेजा था, Italy भी भेजा था। तो इतने सारे देशों के साथ सुखोई थर्टी एम के आई को भेजकर उसकी ताकत को एक्सपोज करना एक सही फैसला नहीं होगा। दूसरा बड़ा अब सवाल आप उठा सकते हो, चलो ठीक है सुखोई थर्टी एम के आई नहीं है तो हम Rafale को भेज सकते हैं। Rafale तो नया फाइटर एयरक्राफ्ट है, इसके साथ साथ वो France का है, France का Rafale अगर ये वार गेम में था तो हमारा Rafale क्यों नहीं। देखिए आप तो जानते हैं हमें अभी तक कंप्लीट थर्टी सिक्स Rafale नहीं मिला है, और इसके साथ साथ ऐसा नहीं है कि हमारा जो Rafale अभी मिला भी है वो उसमें सारा हथियार लग चुका है या फिर वो हंड्रेड परसेंट रेडी है। मैं खासकर मीटियर मिसाइल की बात कर रहा हूँ, अगर मीटियर मिसाइल लगा भी है अब प्रेजेंट टाइम में हमारे Rafale के साथ, उसका कोई आ, मतलब फोटो या फिर कोई कन्फर्मेशन एयरफोर्स की तरफ से नहीं दिया गया है। ऐसे में चीन और पाकिस्तान के साथ जैसे हालात है, Rafale को भेजना उतना सही फैसला ना होता। अब तेजस की बात करता हूँ। बहुत सारे दोस्तों का ये सवाल है, अगर Mirage 2000 की जगह यहाँ पर अगर तेजस जेट होता तो काफ़ी अच्छा होता। और अब हम जब तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट को बेचने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, इतने सारे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ अगर तेजस ऐसे वार गेम में जाता तो एक तरीके से उसका बड़ा ब्रांडिंग होता या फिर उसका बड़ा प्रमोशन होता। चलो ये आपका जो सवाल है या फिर लॉजिक है ये तो बहुत ज़्यादा हद तक ठीक है, लेकिन बड़ा प्रॉब्लम ये है अभी हमारे प्रेजेंट टाइम में हमारे पास कितने तेजस है। अगर हम फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस वाले तेजस जेट को देखेंगे, शायद पाँच छः तेजस जेट अब Indian एयरफोर्स में शामिल है।
और जो अभी तेजस का जो सबसे पावरफुल तेजस मार्क वन है जो इसी साल डील हुआ वो तो 2024 में ही आएगा। हमारे पास आ, मतलब आप कह सकते हो ज़्यादा नंबर पर तेजस जेट है नहीं, और अभी जो आए हैं वो भी उतना ज़्यादा आप कह सकते हो उनका टेस्टिंग वगैरह हुआ नहीं है। जो मैं फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस वाले तेजस जेट की बात कर रहा हूँ, तो उन्हें इतना बड़ा वार गेम में भेजना एक तरीके से आप कह सकते हो सही नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारा तेजस आगे जाकर कोई बड़ा वार गेम में हिस्सा नहीं लेगा। अभी तो तेजस का टाइमिंग शुरू हुआ है और भी बीस तीस साल उसे इस्तेमाल होने मतलब इंडियन एयरफोर्स में वो इस्तेमाल होगा। सिर्फ तेजस ही नहीं, तेजस की बेस पर तो बहुत सारे फाइटर एयरक्राफ्ट बनेंगे। तो आगे आप बहुत सारे जो इंटरनेशनल वार गेम होते हैं या फिर एयर शो होते हैं उसमें तेजस के साथ साथ बाकी इंडियन ओरिजिन के फाइटर एयरक्राफ्ट को देखोगे। ऐसा कोई नहीं है कि इसी साल हम नहीं भेजे तो कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया। अब मैं Mirage 2000 जेट की क्रैश के ऊपर आता हूँ। दोस्तों अगर हम Mirage 2000 जेट की क्रैश की बात करें तो ये ठीक है, पिछले तीन साल में ये दूसरा Mirage 2000 का क्रैश है, लेकिन ये पिछले पंद्रह साल से पहली बार सिंगल सीटर वाला Mirage 2000 जेट का क्रैश हुआ है। 2019 में जो क्रैश हुआ था वो एक ट्रेनर वर्जन था और उस क्रैश में हम दो हमारे पायलटों को खो दिए थे। लेकिन आज जो क्रैश हुआ है उसमें पायलट बिल्कुल सेफ है, हालांकि माइनर इंजरी उनको हुआ है लेकिन उनको कोई ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों हम ये अगर हम मिग 21 के साथ कंपेयर करें तो Mirage 2000 जेट का क्रैश होने की रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर हम मिग 21 की ये से कंपेयर करेंगे तो मिग 21 तो बहुत ज़्यादा क्रैश हुए हैं और मिग 21 भी इंडियन एयरफोर्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी हुआ है, उस फैक्टर को भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। लेकिन Mirage 2000 जेट का रिकॉर्ड उतना ख़राब नहीं है, चाहे वो बालाकोट स्ट्राइक हो या फिर कारगिल जंग हो, भारत को हमेशा Mirage 2000 जेट मदद किया है दुश्मन के ऊपर भारी पड़ने में। लेकिन दोस्तों बड़ा सवाल ये है, आप सब जानते हैं 2011 में भारत France के साथ तकरीबन 2 बिलियन डॉलर में डील किया था। हमारे पास जो 50 के करीब Mirage जेट है उन्हें अपग्रेड करने के लिए, ताकि हम उन्हें और 10-12 साल इस्तेमाल कर पाए। लेकिन जो काम 2021 तक हो जाना चाहिए था, आज मतलब इसी साल रिपोर्ट है वो सिर्फ 50% हुआ है और बाकी 100% होने में और 4-5 साल लगेगा। आज जो जेट क्रैश हुआ है क्या वो अपग्रेडेड Mirage जेट था या फिर जो जेट अभी तक अपग्रेडेड नहीं हुए हैं वो Mirage जेट था? अगर अपग्रेडेड Mirage जेट क्रैश होगा तो ये एक बहुत बड़ा सवाल होगा और ये सवाल उठेगा कि आगे आने वाले टाइम में हम उन्हें कितना और टाइम तक इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर ये जेट अपग्रेडेड नहीं था, आज जो जेट क्रैश हुआ है तो सरकार पर बहुत ज़्यादा सवाल उठेगा, क्यों आप टाइमलाइन में सारे जेट को अपग्रेडेड नहीं किए। और एक तरीके से इंडियन एयरफोर्स के जो पायलट है वो मजबूर हो रहे हैं कि जो जेट 100% फीट नहीं है उसे इस्तेमाल करने के लिए। आप सब जानते हैं स्पेयर पार्ट को लेकर Mirage जेट काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर रहा है। हालांकि पिछले एक दो साल से France के साथ बातचीत चल रहा था पुराने Mirage जेट को खरीद कर स्पेयर पार्ट रिलेटेड जो भी इशू है उसे ठीक करने की, और कुछ महीने पहले ही वो डील हुआ है और वो जेट आने में पाँच छः महीने लगेंगे। अब जो पुराने Mirage जेट आएंगे उनमें जो स्पेयर पार्ट ठीक होगा। अब हमारे एग्जिस्टिंग फ्लीट में अगर कोई Mirage में विंग में कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई बाकी कुछ पार्ट में प्रॉब्लम है तो उन्हें रिप्लेस करके ठीक किया जाएगा। लेकिन दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये टॉपिक कैसा लगा या फिर आप कुछ सुझाव देना चाहते हो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।